शरीर के रंग को दूध जैसा गोरा बनाने के लिए, टैनिंग को, कालेपन, मैल और गंदगी को हमेशा हमेशा के लिए हटाने के लिए आज मैं आप लोगों के साथ एक बड़ी ही कमाल की होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहिएगा। मैं आप लोगों को एक बहुत ही अमेजिंग सा वायरल हैक इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने इस्तेमाल करा है बेबी ऑयल। आप कोई भी ब्रांड के बेबी ऑयल का यूज कर सकते हैं। बेबी ऑयल स्पेशली बनाया जाता है छोटे बच्चों के लिए, क्योंकि उनकी स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटिव, बहुत डेलिकेट होती है और इस बेबी ऑयल में सभी जरूरी न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि स्किन को बिल्ड करने में मदद करते हैं। स्किन के सेल्स को रिपेयर करता है ये और साथ ही स्किन को डीपली हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज करता है और नरिशमेंट देने का भी काम करता है। तो यहाँ पर मैंने आज इस्तेमाल करा है बेबी ऑयल। अगर आपके पास बेबी ऑयल नहीं है तो आप यहाँ पर विटामिन ई के कैप्सूल का भी यूज कर सकते हैं। या तो दो चम्मच बेबी ऑयल यूज कर लीजिए या फिर तीन से चार आप विटामिन ई की कैप्सूल्स भी यूज कर सकते हैं। इन केस आपके पास अगर दोनों चीजें नहीं है तो ऐसे में आप लोग कोकोनट ऑयल को यूज कर सकते हैं। दो चम्मच कोकोनट ऑयल भी आप यूज कर सकते हैं, पर मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप बेबी ऑयल का ही यूज करें। बेबी ऑयल हमारी स्किन को बेबी सॉफ्ट बनाने का काम करता है। डिहाइड्रेटेड ड्राई स्किन के लिए सबसे बेस्ट होता है। फ्लेकी स्किन को हील करने का काम करता है। तो यहाँ पर अब मैं बेबी ऑयल को यूज करने वाली हूँ। तो दो चम्मच भरकर हमें बेबी ऑयल यहाँ पर यूज करना है। आज जो रेमेडी मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ ये आपके बॉडी के लिए एक कमाल के हाइड्रेटिंग से बॉडी पैक की तरह काम करने वाली है, जो कि स्किन पर जमी हुई मैल, गंदगी और टैनिंग को भी हटाएगी और साथ ही स्किन को दोबारा गोरा, निखरा हुआ और खूबसूरत बनाने का काम करेगी। अब मैंने यहाँ पर लिया है चावल का आटा। लगभग दो बड़े चम्मच भरकर मैंने आज चावल का आटे का इस्तेमाल करा है। चावल का आटा गेहूँ के आटे से काफी ज्यादा अलग होता है। गेहूँ का आटा कैसा होता है ना, हमारा बिल्कुल पिसा हुआ होता है। वहीं दूसरी तरफ जो चावल का आटा होता है ये दरदरा होता है। दानेदार होने की वजह से ये हमारी स्किन को डीपली स्क्रब करने का काम करता है। स्किन पर जमी हुई सभी मृत कोशिकाओं को हटाता है। डेड स्किन सेल्स की लेयर को रिमूव करने के लिए सबसे बेस्ट होता है। तो मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करा है चावल का आटा दो चम्मच और इसमें हम डालने वाले हैं दो चम्मच भरकर अपने कॉफी पाउडर को। कॉफी हमारी स्किन पर टैनिंग को हटाने का काम करती है और जितना भी मैल होता है, कालापन होता है, गंदगी होती है, उसे हटाती है। अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर हमें स्किन पर टैनिंग हो क्यों जाती है। टैनिंग होने के कई सारे कारण हो सकते हैं। जब हमारा खुद का ही पसीना हमारी स्किन के ऊपर लंबे समय तक रहता है और हम उसे साफ नहीं करते हैं तो ऐसे में हमारी स्किन के ऊपर गंदगी जमना, धूल मिट्टी जमना शुरू हो जाती है और फिर धीरे से हमारी स्किन का जो कलर है वो काला पड़ जाता है। अब मैंने इसमें डाला है एक चम्मच भरकर बेसन। बेसन क्या करता है, स्किन के सेल्स को डीपली प्योरीफाई करने का काम करता है। स्किन के अंदर जमी हुई गंदगी को बाहर निकालता है और हमारी स्किन को बेबी सॉफ्ट बनाता है। तो अब मैंने यहाँ पर इन तीनों चीजों को ड्राई तरीके से अच्छे से पहले मिक्स कर लिया है और अब टाइम है इसमें बेबी ऑयल डालने का। मैं इसमें दो चम्मच भरकर बेबी ऑयल का इस्तेमाल करने वाली हूँ और बेबी ऑयल डालने के बाद सभी चीजों को हमें आपस में अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स अच्छे से करें ताकि इसमें लम्स ना रहे। अगर इसमें गुठलियां पड़ेंगी ना तो ये अच्छे से काम नहीं करेगा और फिर आपको लगेगा कि आपको इसके रिज़ल्ट अच्छे नहीं मिले हैं। तो अब मैं इसमें बेबी ऑयल डाल रही हूँ, दो बड़े चम्मच भरकर, और इस रेमेडी को आप अपने चेहरे के साथ साथ अपनी पूरी बॉडी पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इसे अपने पूरे बॉडी पर अप्लाई करें, नेक पर अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि कई सारे लोगों के चेहरे और गर्दन का जो कलर होता है ना, वो मैच नहीं करता है। अनइवन स्किन टोन की प्रॉब्लम हो जाती है। और ऐसे में स्किन का कलर जब अलग अलग हो जाता है तो हमें बहुत शर्म आती है, हमारी स्किन का कलर बिल्कुल खराब हो जाता है। इसीलिए अपने पूरे फेस के साथ साथ नेक पर भी अप्लाई करें और बॉडी के हर एक हिस्से पर अप्लाई करें, जहाँ पर भी आपको लग रहा है कि एक्स्ट्रा टैनिंग हो गई है, जहाँ पर आपकी स्किन बहुत ज्यादा सांवली पड़ गई है, काली पड़ गई है। मैल को हटाने के लिए, गंदगी को हटाने के लिए ये डीआईवाई बॉडी मास्क सबसे बेहतरीन है। और जो चावल का आटा है ना, ये बहुत ही अच्छे से काम करता है, स्किन को एक्सफोलिएट करता है, यानी कि एक बॉडी पैक और एक बॉडी स्क्रब दोनों की तरह काम करने वाला है। ये two in one body massage facial हमारी होने वाली है। बॉडी का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है, जिसे हम अपने चेहरे का ध्यान रखते हैं। और अब टाइम है इसे अप्लाई करने का। मैं इसे अप्लाई करने वाली हूँ अपने हाथों के ऊपर, क्योंकि मेरे हाथों पर काफी सारी डार्कनेस है, काफी सारे निशान हो गए हैं, कालापन हो गया है, तो उसे हटाने के लिए वीक में दो बार मैं इस बॉडी पैक को, स्क्रब को अपने पूरे शरीर पर अप्लाई करती हूँ और इसे स्क्रब करना पसंद करती हूँ। पांच से सात मिनट के लिए सर्कुलर मोशन में स्क्रब करें और उसके बाद इस बॉडी पैक को अपनी स्किन पर ड्राई होने दीजिए। लगभग आप इसे आधे घंटे के लिए ड्राई होने दीजिए और आधे घंटे बाद ठंडे पानी की मदद से आप इसे वॉश करके निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से आपको इसे अप्लाई करना है और ऐसे आपको इसका यूज करना है। और अगर आप लोगों को मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो, तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं अपने चैनल के ऊपर काफी नए नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज लेकर आती हूँ। इसे स्क्रब करें और इसे आधा घंटा लगा कर रखें बेस्ट रिजल्ट के लिए। दो बार आपको हफ्ते में से।